हेलो दोस्तों इस Oracle SQL Developer की वीडियो में हम सीखेंगे कि Oracle SQL Developer में हम Line Number कैसे Enable कर सकते हैं, Line Number Enable करना क्यों ज़ूगरत है? Reason is that कि जैसे, let's say कि आपका काफी huge DB script है और Oracle SQL Developer में आप रन कर रहे हैं और किसी particular Line में Error आया तो Debugging Purpose के लिए आपको Line Number का Enable होना ज़ूड़ी है जब Error देगा, let's say, Error में आता है कि Line Number 25 में कुछ Error है तो आप Line Number नहीं Enable रखोगे, तो Line Number count करके तो रही जागे, काफी time लग जागा इसके लिए Line Number हमें Enable करना चाहिए, Debugging Purpose के लिए तो इसके लिए आपको क्या जाना है, Tools में जाने का बात Preferences, Preferences में जो Code Editor है, इसको Expand करना है आपको इसमें बहुत सारे Options मिलेंगे, इसमें Line Gutter एक Option है, Right, Line Gutter इसके अंदर नहीं और जो Bottom में OK बटन है, इसके क्लिक कर देना, जैसे क्लिक करेंगे, तो आप देखेंगे कि Line Number Enable हो गया